Hello friends, welcome to Sangeeta's kitchen. दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मटर पनीर की रेसिपी, जो हम ढाबों और रेस्टोरेंट में जाके खाते हैं ना, और हमें बहुत टेस्टी लगती है। उससे भी ज़्यादा टेस्टी आज मैं मटर पनीर की रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी सुपर डिलीशियस मटर पनीर की एक नए तरीके की रेसिपी। मटर पनीर बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 200 ग्राम पनीर लिया है, जिसे मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। आप चाहें तो इसे बड़े-बड़े टुकड़ों में भी कट कर सकते हैं। छोटे टुकड़े मैंने इसलिए किए हैं क्योंकि बड़े टुकड़ों के मुकाबले छोटे टुकड़े जल्दी और ज़्यादा ग्रेवी ऑब्जर्व करते हैं, जिससे हमारे पनीर का टेस्ट एक लेवल बढ़ जाता है। तो अब हम इसे फ्राई करेंगे। पनीर को फ्राई करने के लिए यहाँ पे मैंने गैस पे एक पैन रखा है और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ फोर टेबल स्पून ऑयल। ऑयल को हम थोड़ा गर्म होने देंगे, फिर इसमें पनीर के टुकड़े रखेंगे। पनीर को फ्राई करने से इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है, इसलिए मैं यहाँ पे पनीर को थोड़ा सा फ्राई कर रही हूँ। इसे बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, हल्का सा गोल्डन ब्राउन करेंगे, जिससे इसका टेस्ट एक लेवल बढ़ जाए। दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे ऐसी ही नई नई रेसिपी के वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों, ये लीजिए, बातों ही बातों में हमारा पनीर बढ़िया गोल्डन ब्राउन हो चुका है, जैसा हमें चाहिए था। हमें इसे बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। पनीर को निकालने के लिए यहाँ पे मैंने एक बाउल में थोड़ा सा गुनगुना पानी लिया है। इससे क्या होगा कि पनीर हमारा एकदम सॉफ्ट ही बना रहेगा, चिट्टा ना हो, मतलब इसका टेक्सचर रबर जैसा ना हो जाए कि जब हम खाएं तो रबर जैसा खींचे। अब हम सेम पैन में ही अनियन को फ्राई करेंगे। यहाँ पे मैंने बड़े साइज के दो अनियन लिए हैं, जिसे मैंने रफली चॉप कर लिया है। अनियन को हम हल्का सा ट्रांसपेरेंट करेंगे, जिससे इसमें जो मॉइस्चर है वो बर्न हो जाए और अनियन का टेस्ट एकदम बढ़िया हट के आए। अनियन हमारा सॉफ्ट हो चुका है, तो अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं अदरक, जिसे मैंने स्लाइसिस में कट कर लिया है, जिससे कि ये भी जल्दी से पक जाए। आठ से दस लहसुन की कली और दो से तीन हरी मिर्च। यहाँ पे मैंने तीखी वाली हरी मिर्च ली है, इसलिए मैंने तीन ऐड की है। आपको स्पाइसेस ज़्यादा पसंद हो तो आप ज़्यादा लें। अब इन सबको हम मिक्स करके अच्छे से पकाएंगे। अनियन और बाकी सब चीज़ें हमारी बढ़िया से सॉफ्ट हो चुकी हैं, तो अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। यहाँ पे मैंने तीन बड़े टमाटर लिए हैं जो कि एकदम बढ़िया से लाल हैं। आप भी रेड कलर के ही टमाटर यूज़ करें, जिससे ग्रेवी का कलर एकदम बढ़िया से आए। टमाटर को भी अब हम अच्छे से सॉफ्ट करेंगे। तो इसके लिए मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा नमक, जिससे कि टमाटर हमारे बढ़िया से और जल्दी से पक जाएं।
अब हम इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे और लीड ढककर इसे दो से तीन मिनट पकने देंगे। दो से तीन मिनट हो चुके हैं तो अब हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए टमाटर और बाकी सब चीज़ें हमारी बढ़िया से एकदम अच्छे से पक चुकी हैं। टमाटर भी एकदम बढ़िया से गल चुके हैं। तो अब हम इसे एक बार मिक्स कर लेते हैं और अच्छे से चला लेते हैं और अब हम इसे ठंडा करने के लिए छोड़ देते हैं। मसाले हमारे ठंडे हो चुके हैं तो अब हम इसे एक मिक्सर जार में ऐड कर लेंगे और इसकी एक बढ़िया सी फाइन पेस्ट बनाएँगे, जिससे कि ग्रेवी एकदम बढ़िया और टेस्टी बने। दोस्तों, एकदम बढ़िया थिक एंड टेस्टी ग्रेवी बनाने के लिए आप ये मेथड ज़रूर फॉलो करें और ग्रेवी को और भी टेस्टी एंड थिक बनाने के लिए यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ दो से तीन पनीर के टुकड़े जिसे मैंने बारीक कट कर लिया था। अब हम इसकी एक फाइन पेस्ट बनाएँगे। ये लीजिए, एकदम बढ़िया सी पेस्ट हमारी तैयार है। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ली है, इसमें मैं ऐड कर रही हूँ थ्री टेबल स्पून ऑयल। ऑयल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे और अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच हींग और एक तेज पत्ता। इन सब चीज़ों को हम अच्छे से भून लेंगे, जिससे कि इसका फ्लेवर सब्जी में एनहेंस हो गया है। सारी चीज़ें अच्छे से भुन गई हैं तो अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। मिर्च डालते ही हम प्यूरी ऐड कर देंगे, जिससे कि मिर्च पाउडर हमारा तेल में जले नहीं और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें बाकी की पेस्ट भी ऐड कर देते हैं जो मिक्सचर जार में रह गई थी। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे, जिससे इसका भी कलर एकदम बढ़िया से आ जाए। अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ मसाले। यहाँ पे मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हाफ टेबल स्पून जीरा, वन फोर टेबल स्पून हल्दी, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। इन सबको अब हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और मसालों की एकदम बढ़िया से अच्छी सी भुनाई करेंगे। दोस्तों, सब्जी में जो टेस्ट एंड कलर आता है ना, वो मसालों का ही होता है। तो हम जितनी अच्छे से मसालों को भूनेंगे ना, उतना अच्छा टेस्ट हमारी सब्जी में आएगा और कलर भी। मसालों को हमें जल्दी से और अच्छे से पकाना है तो अब हम इसे थोड़ी देर के लिए ढक देंगे, जिससे कि एकदम बढ़िया से पक जाए। दो से तीन मिनट हो चुके हैं तो हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए, मसालों में से ऑयल सेपरेट हो रहा है, मतलब कि मसाले हमारे अच्छे से पक रहे हैं। तो अब हम मसालों को ऐसे ही हाई फ्लेम पर चलाते हुए पकाएँगे, जब तक कि ये रिड्यूस ना हो जाए आधी क्वांटिटी में और इसका कलर ना चेंज हो जाए। मसालों को पकाने में हमें चार से पाँच मिनट लगेंगे और मसाले हमारे एकदम बढ़िया से पक जाएँगे।
मसालों को पकाते हुए हमें चार से पाँच मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं मसाले का कलर एंड टेक्सचर। इसकी क्वांटिटी भी पहले से कम हो चुकी है और कलर भी एकदम बढ़िया रेड हो चुका है। और आप देख सकते हैं कि ऑयल भी सेपरेट हो रहा है। इसका मतलब मसाले हमारे एकदम बढ़िया से पक चुके हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे मटर। मटर यहाँ पे मैं रेगुलर यूज़ कर रही हूँ, इसलिए मैंने इसे पहले से ही बॉईल करके रख लिया था। अगर आप फ्रोज़न मटर यूज़ कर रहे हैं तो इसे डायरेक्ट ही ऐड कर दें और रेगुलर यूज़ कर रहे हैं तो इसे चार से पाँच मिनट बॉईल कर लें। अब मटर को हम मसाले से अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब हम इसमें ऐड करेंगे पनीर। ये देखिए दोस्तों, पनीर हमारा एकदम बढ़िया सॉफ्ट ही है, चिटा नहीं हुआ है। तो अब हम सारा पनीर इसमें ऐड कर देते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, जिससे कि ग्रेवी में हमारा पनीर अच्छे से कोट हो जाए। और अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। मुझे इसकी ग्रेवी एकदम थिक और बढ़िया रेस्टोरेंट स्टाइल रखनी है, इसलिए मैं इसमें थोड़ा पानी ऐड कर रही हूँ, करीब एक कप। और इसे अच्छे से मिक्स करके पाँच से सात मिनट इसे मीडियम फ्लेम पर पकने दूँगी। तो अब हम इसे ढक देते हैं। पाँच से सात मिनट हो चुके हैं तो अब हम इसे चेक कर लेते हैं। ये देखिए, ऑयल एकदम सब्ज़ी से सेपरेट हो गया है, मतलब सब्ज़ी हमारी एकदम बढ़िया से पक चुकी है। तो आप देख सकते हैं इसकी थिकनेस और कलर। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच गरम मसाला, थोड़ी सी रोस्टेड कसूरी मेथी और बहुत सारा हरा धनिया। और इन सबको भी अब हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो सब्जी हमारी तैयार है सर्व करने के लिए, तो अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो दोस्तों, आज की हमारी ये मटर पनीर की रेसिपी आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएँ। वीडियो पसंद आया है तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और ऐसी ही नई रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें, जिससे मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thanks for watching.